अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपना iqama ID का एक्सपायरी डेट कैसे चेक कर सकते हैं, चाहे आपका खुद का चेक करना हो या फिर किसी और का, उसका सही तरीका क्या है, आज की वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लेना। और वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आने वाला मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे सबसे पहले। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन करना होगा। आप चाहे तो क्रोम से भी कर सकते हैं, चाहे तो आप गूगल से भी कर सकते हैं। तो मैं करने वाला हूँ क्रोम से, तो मैं अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन करूँगा। यहाँ पर आपको सर्च बार दिखेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है गूगल सर्च बार के इसके अंदर। फिर आपको यहाँ पर लिखने वाला ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पर क्या लिखना है, यहाँ पर लिखना है एम ओ एल। इस तरीके से बस आपको इतना ही लिखना है और आपको इसे लिख करके सर्च कर देना है। तो यहाँ पे मैं लिख दिया हूँ एम ओ एल और मैं इसको सर्च कर देता हूँ। सर्च करूँगा, सबसे पहला वाला जो वेबसाइट है ये सामने आपको दिखेगा, इसी वाली वेबसाइट आपको क्लिक करना है। इसके अलावा और भी वेबसाइट आपको दिखेगी, लेकिन आपको फर्स्ट वाला वेबसाइट पे क्लिक करना है। उसके नीचे आपको इंग्लिश में लिखा हुआ दिखेगा, यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ M O L dot G O V dot S A, यही वाला वेबसाइट हम इस पर क्लिक करेंगे सबसे पहले वाले वेबसाइट के ऊपर। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे थोड़ा ये टाइम लेगा, पहली बार जब ओपन होगा आपको यहाँ पर वेट करना है। जैसा भी ओपन हो रहा है देख सकते हैं। तो जैसे ही ओपन होगा तो आपके सामने इस तरीके से आएगा। तो अगर ये आपको अगर अरबी में दिखता है ये पेज, अगर अगर आपको अरबी नहीं आती है, इंग्लिश आती है तो इंग्लिश भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर अरबी लिखा रहेगा ऊपर, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको दिखेगा अरबी, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है अरबी को। फिर आपको यहाँ पर दिखेगा इंग्लिश, आप यहाँ पर इंग्लिश पे क्लिक करेंगे तो आपका इंग्लिश हो जाएगा। उर्दू भी करना उर्दू कर सकते हैं, अरबी करना अरबी कर सकते हैं। तो मैं इंग्लिश पे क्लिक कर देता हूँ। इंग्लिश पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा वेट करना है, क्योंकि जब ये लैंग्वेज एक्सचेंज होता है तो थोड़ा यहाँ पे फिर से ये बफर होता है, यानी सर्च होता है फिर से, और उसके बाद फिर यहाँ पे पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर ये इंग्लिश में हो जाएगा। फिर आपको दिखाता हूँ कि वो जो ऑप्शन है कहाँ पर है। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये इंग्लिश में हो चुका है, welcome लिख के आ चुका है, डियर कस्टमर वगैरह यहाँ पे दिखा रहा है। तो आपको यहाँ पर चेक करना है कहाँ पर लिखा हुआ न्यू यूज़र। तो अभी हम यहाँ पर थोड़ा चेक करते हैं। अगर आपको यहाँ पर न्यू यूज़र नहीं मिलेगा तो फिर क्या करना होगा मैं आपको दिखाता हूँ। तो पहले हम चेक करते हैं कि यहाँ पर न्यू यूज़र लिखा है कि नहीं। तो यहाँ पर नीचे हम और लिखाते हैं, यहाँ पर कहीं पर भी न्यू यूज़र नहीं लिखा हुआ है। तो हमको ये कहाँ से मिलेगा? तो पहले हम एक काम करेंगे, इसको करेंगे अरबी, या तो फिर हम यहाँ से एक बार बैक करके वापस से इसी वाली वेबसाइट को ओपन करना होगा। इसको हमको यहाँ से बैक करना होगा अगर आपका इस तरीके से आता है तो। देख सकते हैं यहाँ पर ये कहीं भी ऐसा ऑप्शन नहीं जो हमको चाहिए। तो यहाँ से हम बैक करेंगे, अब बैक करके दोबारा से इसी वाली वेबसाइट को ओपन करेंगे। तो एक बार हम बैक किए, दोबारा से फिर एक बार हम बैक पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे पूरा बैक नहीं हुआ है, तो दोबारा से क्लिक करेंगे, वापस इसी वेबसाइट पर फिर से क्लिक कर देंगे। दोबारा से इस वेबसाइट पर जब क्लिक कर देंगे तो फिर से थोड़ा सर्च लेगा। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे आप देख सकते हैं, थोड़ा यहाँ पर आपको वेट करना है, थोड़ा ये वेबसाइट जो स्लो काम करता है, तो इसके लिए आपको पहले बता देता हूँ कि आपको परेशान होने का ज़रूरत नहीं है। ये वेबसाइट जो है ऐसे ही स्लो काम करता है। तो यहाँ पर मैं इसको क्लिक कर चुका हूँ। अब यहाँ पे ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद फिर आपको दिखाता हूँ कि वो जो है बटन हमको मिला कि नहीं। अगर नहीं मिलेगा तो उसके अलावा एक और रास्ता बताता हूँ, ताकि आपको कोई भी तकलीफ हो, अगर कोई भी परेशानी हो तो आप खुद से सॉल्व कर पाएँ। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये फिर भी अभी वो बटन हमको नहीं मिल रहा है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक कर देना इंग्लिश के ऊपर। यहाँ पर लिखा इंग्लिश, आपको यहाँ पर कर देना अरबी पे क्लिक कर देना है।
तो हम देखते हैं अभी हमारे पास में ऑप्शन आता है कि नहीं। तो अरबी पे क्लिक करेंगे, वापस से ये थोड़ा सर्च लेगा, जैसे कुछ इस तरीके से ये पूरा जो है डिस्प्ले जो है इसका वाइट हो जाएगा। आपको यहाँ पर थोड़ा वेट करना है जब तक इसका जो डिस्प्ले है वापस से सब सही से ओपन ना हो जाए। और फिर आपको दिखाता हूँ कि उसका जो है कहाँ पर मिलने वाला है वो बटन, वो बटन का नाम कहाँ है और कहाँ पर मिलेगा, दिखाता हूँ सब कुछ। तो यहाँ पर अभी ये वेट हो रहा है, थोड़ा सा देखते हैं। अभी यहाँ पर ओपन होने ही वाला है, टाइम इसका हो गया है, इतने देर में ये ओपन हो जाता है। ओपन हो भी चुका है। तो आपको नीचे लेकर आना, यहाँ पर देखते हैं लिखा हुआ है न्यू यूज़र, तो इसी वाली बटन को हमको ज़रूरत था। अगर मान लीजिए अरबी में है, फिर आप एक और तरीका बताता हूँ इंग्लिश में करने के लिए। आपको यहाँ पर तीन डॉट पे क्लिक करके ट्रांसलेट पे क्लिक करेंगे तो ये बटन भी आपके सामने रहेगा और ये पेज भी इंग्लिश में हो जाएगा। तो हमारे पास में सही है, अभी कुछ भी ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पे क्लिक करेंगे न्यू यूज़र के ऊपर, यहाँ पर जो लिखा हुआ है, तो ये छोटे वाले बटन पर हम क्लिक करेंगे क्योंकि हमको इसी की ज़रूरत थी। अगर आपको नहीं मिलेगा तो इस तरीके से आपको ढूंढ लेना है। आप इस पर जब क्लिक कर देंगे तो आपको दिखाता हूँ कि अभी हमको कौन से पेज पे लेके जाएगा। देख सकते हैं इस तरीके से आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, नीचे लेकर आना, यहाँ पे आपको छोटा सा एक बॉक्स दिखेगा, इस बॉक्स में आपको टिक लगा देना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको ग्रीन बटन दिखेगा बड़ा सा, आपको इस ग्रीन बटन पे क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं टिक लगा दिया हूँ। अब यहाँ पे मैं ग्रीन वाले बटन पे क्लिक करके आपको दिखाता हूँ कि आगे का कौन सा पेज है और क्या आता है, क्या क्या करना होगा। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर दिया, दिखाता हूँ आपको फिर आगे क्या होता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद फिर आपके सामने तुरंत ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं वेलकम आ चुका है, यहाँ पर लिखा हुआ है आपका जो सबसे पहला जो ऑप्शन यहाँ पर जो इंटर है, यहाँ पर ये लिखा हुआ है आइडेंटिफिकेशन नंबर। तो यहाँ पर आपको अपना अकामा आईडी नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है, या फिर आप जिसका भी अकामा आईडी का एक्सपायरी डेट चेक करना चाहते हैं उसका यहाँ पर आईडी जो है नंबर आपको डालना होगा। उसके नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। तो चलिए फटाफट से यहाँ पे हम आईडी नंबर और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे हम इंटर कर देते हैं। और मैं आपको दिखाता हूँ कि डेट ऑफ बर्थ डालने का भी तरीका होता है। पहले मैं आपको यहाँ पे अकामा नंबर डाल दिया, दिखा दिया, देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे डेट ऑफ बर्थ के ऊपर, यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि इसका तरीका क्या है, किस तरीके से आप अपना अरबी में डालना है तो क्या करना होगा, इंग्लिश में डालना है तो क्या करना होगा। तो डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखेगा लेफ्ट साइड में हिजरी, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। हिजरी को पहले आपको यहाँ पर सही करना है। हिजरी मतलब जो होता है जो अरबी कैलेंडर को कहते हैं। और यहाँ पे जो नीचे एक और ऑप्शन यहाँ पे लिखा हुआ है ए डी, ये जो है इंग्लिश वाला जो कैलेंडर होता है उसे कहते हैं। तो हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे ए डी जहाँ पे लिखा हुआ है इसके ऊपर। हिजरी वाला जो है वो अरबी का है। उसके नीचे कोई भी आप बटन लिखा होगा आपको उस पर क्लिक करना। तो ये जो है कैलेंडर पूरा इंग्लिश में इस तरीके से देख सकते हैं आ चुका है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, जहाँ पे लिखा हुआ है 2023 लिखा हुआ, हम इस पर क्लिक करेंगे और हमारा जो जन्म का जो ईयर है, जो साल है, हमको वो सेट करना है। तो यहाँ पे मैं पहले फटाफट से उसे मैं सेट कर लेता हूँ इस तरीके से। तो ये रहा, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे लिखा हुआ नवंबर जो महीना जो लिखा हुआ मैं इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पे जो महीने में जो जन्म हुआ है वो मंथ जो है उसको हम सेट करेंगे इस तरीके से करके इस पर हम क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पे आपको अपना डेट यहाँ पे आपको चूज़ करना है, डेट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे हमारा डेट है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो देख सकते हैं हमारा ये अरबी में जो डेट ऑफ बर्थ वो भी आ चुका है, नीचे ऊपर इंग्लिश में जो डालें वो भी आ चुका है। अब आपको नीचे यहाँ पर दिखेगा लिखा हुआ देख सकते हैं कोड लिखा हुआ दिखेगा नंबर का। तो यहाँ पर नीचे आपको ये कोड को आपको डाल देना है, ये इमेज कोड होता है जैसे, तो इस कोड को आपको नीचे यहाँ पे डाल देना है। जहाँ पे लिखा हुआ वेरिफिकेशन, यहाँ पे लिखा हुआ है कोड, तो आपको इस कोड यहाँ पे क्लिक करना है। जो कोड ऊपर लिखा हुआ है, जो इंग्लिश का वर्ड जो लिखा हुआ है कोड का, आपको यहाँ पर दे दे करके यहाँ पे डालना है। तो मेरा यहाँ पे कोड लिखा है एट नाइन, तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा एट नाइन। नीचे आपको इस तरीके से जो जो कोड होगा आपको यहाँ पर दे करके इस तरीके से इंटर करके फिर आपको नीचे यहाँ पे एक बटन दिखेगा हरा कलर का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। तो चलिए फटाफट से हम इस पर क्लिक कर देते हैं जो हरा वाला बटन है।
और आपको दिखाते हैं कि आगे क्या होता है और क्या आता है। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे हरी वाले बटन के ऊपर और फिर आगे दिखाते हैं आपको क्या ऑप्शन आता है। तो यहाँ पर हम जिस पे क्लिक किया तो जैसे वेरिफिकेशन कोड भी हमारे सामने यहाँ पर आ चुका है, ओटीपी कोड जिसे कहते हैं। तो हमको ये ओटीपी कोड की भी ज़रूरत पड़ने वाली है अभी, जब हम आगे पेज पे चले जाएंगे तो ये देख सकते हैं हम यहाँ पे इसका हमारा ये कोड है, हम आपको पहले चेक कर लेते हैं। तो हमारा जो है वेबसाइट इस तरीके से ओपन हो चुका है, यहाँ पर लिखा हुआ है वेरिफिकेशन कोड। तो हम इस बॉक्स में क्लिक करेंगे और जो कोड हमारा अभी आया हुआ है उसको देख करके हम इस वापस इसे हम इंटर कर देते हैं इसके अंदर। इस तरीके से हम इस कोड को डाल देंगे। फिर आपको यहाँ पर नीचे थोड़ा कोड बाकी पहले पूरा कर लेते हैं इस तरीके से। और उसके बाद फिर आपको यहाँ पर दिखेगा सेंड वाला बटन, यहाँ पे ग्रीन कलर में लिखा हुआ, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा है सेंड, उसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दिखेगा रीसेंड, आपको इस पर नहीं क्लिक करना, आपको यहाँ पे ग्रीन वाले पे क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा रहेगा सेंड, आपको इस पर क्लिक करना होगा। और फिर आपके सामने इसका जो रिजल्ट है दिखाता हूँ कैसे आता है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर दिए हैं, थोड़ा यहाँ पे सर्च ले रहा है और उसके बाद फिर आपको दिखा देते हैं। अब यहाँ पे ओपन होता तो उसमें कहाँ कहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है सब कुछ आपको बता देते हैं। तो यहाँ पर अब ये सर्च ले रहा है, देखते हैं कब तक ये ओपन होता है। ये ओपन हो भी चुका है। तो सबसे फर्स्ट में यहाँ पे आपका नाम दिखेगा, जैसे हमारा नाम लिखा हुआ है देख सकते हैं, और फर्स्ट नेम, और यहाँ पे लास्ट नेम, फैमिली नेम, यहाँ पे जो भी है आपका नाम यहाँ पे जितना भी लिखा रहेगा सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से आपको स्क्रॉल करके नीचे लेके आते रहना है। और यहाँ पर आपका बाकी जो डिटेल है, email ID, confirm email ID, password वगैरह यहाँ पर सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो आपको और नीचे लेकर आना है। जब आप नीचे लेकर आएंगे यहाँ पर आपको दिखेगा आपका अकामा नंबर, यहाँ पर यूज़र नेम लिखा रहेगा, यहाँ आपका अकामा नंबर होगा, फिर आपका और भी सारा डिटेल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन आपका जो अकामा आईडी का जो एक्सपायरी डेट होगा कहाँ पर होगा मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आपका यहाँ पर अकामा आईडी जैसे मेरा लिखा हुआ आपका यहाँ भी लिखा रहेगा। तो और नीचे लेकर आना आपको, और लेकर नीचे लेकर आना, आप यहाँ पे आपको फिर से दिखेगा आपका अकामा नंबर। अकामा नंबर के जस्ट नीचे आपको वहाँ पर दिखेगा एक्सपायरी डेट, मैं आपको दिखा दे सकते हैं यहाँ पर ये आपका जहाँ पर ये अकामा नंबर इसके नीचे लिखा हुआ है एक्सपिरेशन डेट। एक्सपिरेशन डेट के नीचे आपका जो है आपका जो अकामा आईडी का जो एक्सपायरी डेट है वो लिखा रहेगा। तो इससे आप अगर चाहे डाउनलोड भी कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना होगा, पीडीएफ फाइल बनाना है तो क्या करना है, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है तीन डॉट के ऊपर। ऊपर आपको तीन डॉट दिखेगा, उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर दिखेगा शेयर, आपको यहाँ पर शेयर पे क्लिक कर देना है। शेयर पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर दिखेगा प्रिंट, आपको यहाँ पर प्रिंट पे क्लिक करना है। जब आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे फिर इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर आपको ऊपर आपको दिखेगा तीन डॉट, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तीन डॉट पे जब आप क्लिक कर देंगे तो वहाँ पे आपको दिखेगा सेव एज पीडीएफ, यहाँ पे देख सकते हैं आ चुका है सेव एज पीडीएफ, इस पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको यहाँ पर नीचे लिखा हुआ दिखेगा, इस पर टाइप करेंगे तो आपको यहाँ पर इसका नाम दिखेगा। आपको यहाँ पर बस सेव पे क्लिक कर देना है। अब ये फाइल भी सेव हो चुकी है हमारे गैलरी में, तो आपको दिखाता हूँ कहाँ पर मिलेगी। इसको सीधा हम यहाँ पे होल्ड करेंगे, सीधा चले जाएंगे माई फाइल में या फिर माई फोल्डर या फाइल के नाम से होगा, उसको ओपन करना। तो यहाँ पे नीचे हमारे पास में देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है फाइल, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा फाइल के ऊपर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ओपन हो रहा है, यही वो फाइल है, देख सकते हैं।